तो फ्रेंड्स कैसे हैं? आई होप आप अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स हमारे पास एक सैमसंग का J6 फ़ोन है, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे मॉडल दिखा दूंगा, शायद आपको ना दिखे, पर ये सैमसंग का J6 मॉडल है, जे छः सौ जी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे हम ये चेक कराते हैं कि इसमें FRP लगी कि नहीं लगी, क्योंकि वीडियो बहुत बड़ी हो जाती है, इसलिए हम वीडियो को जितना कोशिश करेंगे उतना हम शॉर्ट में बनाने की कोशिश करेंगे, मतलब शॉर्ट का मतलब फास्ट बनाने की कोशिश करते हैं। तो वीडियो अगर आपको पता है तो वीडियो को स्किप कर सकते हैं, बट आपको नहीं पता है फ्रेंड तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आपको नहीं पता है, मैं यहाँ पे कुछ नए ट्रिक्स आपको यूज़ करने वाला हूँ, जो भी है आपको अगर नया लगता है तो प्लीज़ आप देख सकते हैं यहाँ पे FRP लगा हुआ है और यहाँ पे स्किप का बटन कोई भी नहीं आ रहा है। फ्रेंड्स ये हमारा J6 फ़ोन है, मैं आपके सामने यहाँ पे लाइव करने वाला हूँ। तो यहाँ पे सारे ट्रिक्स को आप पूरा देखिएगा, आप बहुत ईजी तरीके से FRP bypass कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं और यहाँ पे आपको हम सारा चीज़ स्टेप बाय स्टेप करके यहाँ पे हम बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें, जिससे हमारे नए Notification आपको तुरंत मिले।
This ain't over. You know that.
तो गाइस जैसा कि आपने देखा यहाँ पे हमने जो फ़ोन आपको दिखाया था, तो मैं यहाँ पे सबसे पहले जो मैं आपके सामने आया हूँ पीसी में, तो पीसी में बस आने का मेरा एक रीज़न है फ्रेंड्स कि मैं यहाँ पे इस फ़ोन को डायरेक्टली कनेक्ट करूँगा। फटाक से फ़ोन को हमने कनेक्ट कर देना है, बस इसको यूट्यूब खोलने का एक जरिया है। नहीं तो आप देखेंगे कई सारे, आप देखेंगे कि यहाँ पे आप सी मेथड को बहुत सारा आपको वे लगता है, बहुत टाइम लगता है यूट्यूब में जाने के लिए। तो देर न करते हुए हमारे पास एक Software है, Software आपके पास भी होगा, तो आप इस Software के माध्यम से डायरेक्ट आप यूट्यूब पर पहुँच जाएंगे। फ़ोन में आपके यहाँ पे मैं बता दूँ फ्रेंड, आप में वाईफाई कनेक्ट होना चाहिए, वाईफाई मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। अब सिंपली हमें क्या करना है, यहाँ पे बाईपास FRP पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे कर देना है ओके। तो मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि लॉन्ग वीडियो बनती है, काफ़ी सारा वीडियो बड़ी हो जाती है, पर फिर भी ऐसा कुछ नहीं है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे वाई का ऑप्शन आ चुका है, देख सकते हैं फ्रेंड्स ये हमारा आ चुका है, ये हमारा क्रोम खुल चुका है। तो मैं अपने मोबाइल के माध्यम से आपको मैं दिखाना चाहूँगा कि ये हमारा काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो चलिए हम यहाँ पे आपको सारा चीज़ स्टेप बाय स्टेप करके यहाँ पे दिखाने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो ये जो वे था मेरा यूट्यूब खोलने का वे था, तो आप वीडियो को लास्ट तक एंड तक जरूर देखें। आपने देखा यहाँ पे ये डाटा केबल लगा ही हुआ है हमारा यहाँ पे, और यहाँ पे क्रोम खुल चुका है हमारा। तो चलिए ये साइड में भी आप देख रहे होंगे जो कि हमने इसका हटाया था। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमारा यहाँ पे क्रोम खुल चुका है। तो सिंपली आपको क्रोम में जाना है, यहाँ पे कर देना है नेक्स्ट। मैं यहाँ पे सारा चीज़ आपको यहाँ पे करके दिखाऊंगा लाइव, और यहाँ पे आपको नो थैंक्स कर देना है और ये आपका यूट्यूब खुल जाएगा। यूट्यूब खुलने के बाद आपको यहाँ पे गूगल पे जाना है, आपको सिंपली यहाँ पे लिख देना है Google, G double O G Google, Google search पे जाना है। आपको यहाँ पे गूगल सर्च पे चले जाना है। गूगल सर्च में आपको जाने के बाद फ्रेंड्स आपको करना क्या है, आपको लिखना है FRP फाइल। आपको यहाँ पे केवल लिखना है F R P F I L E और कर देना है आपको एंटर।
जैसे आप इंटर कर देंगे तो आप पहले वाली साइड में चले जाएंगे, bypass Google account FRP lock file है, तो आपको पहले ही साइड में जाना है। इसलिए मैं वॉइस के साथ आपको बनाता हूँ फ्रेंड्स, जैसे कि आपको कोई भी दिक्कत ना हो, सारी चीज़ें मैं आपके सामने लाइव बनाता हूँ। तो जैसे ही आपका ये खुल जाएगा उसके बाद आपको सेकंड नंबर आप देख रहे होंगे ऑप्शन गूगल सर्च बॉक्स। आपको यहाँ पे जैसे आप टिक करेंगे तो आपको गूगल सर्च बॉक्स का ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा। इसको हम कर देंगे नो थैंक्स। अब यहाँ पे आपको जाना है गैलेक्सी स्टोर, आपको यहाँ पे टाइप करना है गैलेक्सी स्टोर, GALA। यहाँ पे आप देख सकते हैं गैलेक्सी स्टोर हमने यहाँ पे खोल दिया है। इस गैलेक्सी स्टोर को आपको कर लेना है टर्म एंड कंडीशन, इसको कर लेना है एग्री। और एग्री करने के बाद जैसे कि देख सकते हैं हमारा ये गैलेक्सी स्टोर खुल जाएगा। ये अपडेट करने के लिए बोल रहा है, तो आप इसे फ़िलहाल कैंसिल भी कर सकते हैं या तो आप अपडेट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एक बार कैंसिल कर रहा हूँ, अगर यहाँ पे नहीं खुलता है तो हमें यहाँ पे जाकर के उसको अपडेट ही करना पड़ेगा। तो ये सारा चीज़ यहाँ पे अपडेट आपको करना ही पड़ेगा। तो फ्रेंड्स ये अपडेट होने का थोड़ा वेट करते हैं, जैसे ही आपका अपडेट हो जाएगा वापस से मैं इसीलिए प्रॉपर वीडियो कोई भी स्किप नहीं कर रहा हूँ, सारी चीज़ आपके सामने लाइव ही कर रहा हूँ, जैसे कि आपको पता चले कि ये हमारा वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है फ्रेंड्स। तो ये आपको अपडेट कर लेना है, अपडेट आप नहीं करेंगे तो आपका गैलेक्सी स्टोर नहीं खुलेगा। और मैं छोटा सा एक बार फिर से बोलना चाहूँगा कि जैसे ही आपने ये किया है फ्रेंड्स वैसे ही आपका होम स्क्रीन पे आ गया है, तो यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं, मैं स्किप नहीं कर रहा हूँ। मैं ये बोल रहा हूँ कि आप फिर से वही इस फ़ोन में इस आपको एप्लीकेशन में आपको कनेक्ट करना है और यूट्यूब फिर से खोलना है और फिर से आपको गैलेक्सी स्टोर पर पहुँचना है और आपका गैलेक्सी स्टोर खुल जाएगा। तो मैं ये प्रोसेस करके आपको यहाँ पे बस दिखा रहा हूँ। जैसे मैंने फ़ोन को कनेक्ट कर दिया है डाटा केबल से, ये देखिए आप कनेक्ट कर दिया है फ़ोन को हमने, यहाँ पे हम कर देते हैं ओके। अब ये आ, देख सकते हैं हमारा यहाँ पे ये ड्राइवर सर्च कर रहा है और ये फ़ोन भी आप देख सकते हैं कंटिन्यू। ये सारी चीज़ मैं आपके सामने लाइव कर रहा हूँ जिससे कि आपको कोई भी ऐसा ना लगे कि ये फेक है या जो भी है, आपको यहाँ पे जेन्युइन चीज़। ये देखिए व्यू पे आ गया हमारा, तो हम इसे ओके कर देंगे। तो ये सारी चीज़ें मैं आपके सामने इसलिए लाइव बना रहा हूँ। अब फ्रेंड्स आप जैसा कि आप देख सकते हैं हमेशा मैं आपके लिए जो भी है कंटेंट मैं हमेशा आपके सामने लाइव ही बनाता हूँ, लाइव ही आपके सामने लेकर के आता हूँ। तो यहाँ पे हमें जाना है फिर से फटाक से गूगल पे जाना है फ्रेंड्स। ये हम गूगल पे जाएंगे, आ, क्योंकि मैं एक हाथ से बना रहा हूँ, डाटा केबल भी लगा हुआ है। फिर से हम गूगल को खोलेंगे। गूगल को खोलने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे फिर से वही FRP फाइल पे जाना है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो पहले वाले साइड पे हम गए, जो कि आपको फिर से मैं रिमाइंड कर देता हूँ कि ये प्रोसेस आपको करना ही करना है। उसके बाद सेकंड ऑप्शन पे जाना है, तो फिर आपको यहाँ पे लिखना है गैलेक्सी स्टोर। आपको यहाँ पे गैलेक्सी स्टोर पे जाना है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे गैलेक्सी स्टोर फिर से ओपन हो चुका है। वो अपडेट के लिए फर्स्ट टाइम आपसे मांगा था, तो आपको फर्स्ट टाइम अपडेट कर देना है। अब सेकंड टाइम आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी अपडेट नहीं मांगा है। अब यहाँ पे आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करना है फ्रेंड्स। यहाँ पे जो एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना है, आपको यहाँ पे play store service hidden setting, आपको यहाँ पे डाउनलोड करना है प्ले स्टोर सेटिंग हेडिंग। तो मैं ये डाउनलोड कर लेता हूँ, फिर आपको मैं फटाक से दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स आपको लिखना है यहाँ पे प्ले स्टोर, तो आपको ये देख सकते हैं प्ले स्टोर ये एप्लीकेशन, ये ऐप को आपको डाउनलोड कर लेना है। आप फिर से देख लीजिए, प्ले सर्विस हिडन सेटिंग को आपको इंस्टॉल कर लेना है। जैसे आप इंस्टॉल पर क्लिक करेंगे, चौदह दिन का आपसे रिमाइंड कर रहा है, तो आपको इसको लेटर कर देना है और जैसे ही लेटर कर देंगे यहाँ पे हमारा डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो मैं वीडियो को हमेशा कोई भी स्किप नहीं बनाता हूँ, आपके सामने मैं जेन्युइन वीडियो, लाइव वीडियो आपके सामने मैं बना रहा हूँ फ्रेंड्स, जिससे कि आपको प्रॉपर वे में समझ में आए कि ये वर्क कर रहा है कि नहीं। मैं कोई भी फेक वीडियो नहीं बनाया, मैंने यहाँ पे कोई भी सीम मेथड यूज़ नहीं किया है। अभी हमारा इंस्टॉल हो चुका है, तो हम सिंपली इसे कर लेंगे ओपन। ओपन करने के बाद ये देख सकते हैं हमारा ओपन हिडन सेटिंग का भी ऑप्शन आ चुका है। ओपन हेडिंग सेटिंग पे आपको जाने के बाद आपको यहाँ पे फ्रेंड्स सबसे नीचे आना है और यहाँ पे आप देखेंगे लास्ट में सेकंड ऑप्शन लिखा हुआ है गूगल प्ले सर्विस। आपको गूगल प्ले सर्विस पे जाना है, गूगल प्ले सर्विस में आपको खोल लेना है। गूगल प्ले सर्विस आप खोलेंगे तो आपको यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड पैटर्न मांग रहा है, तो आपको यहाँ पे एक पैटर्न लगा देना है, कर देना है कंटिन्यू। और यहाँ पे मैं एक पैटर्न लगा देता हूँ, तो कंटिन्यू करता हूँ और यहाँ पे भी एक पैटर्न मैं लगा देता हूँ। आई होप मैं फास्ट वीडियो आज इसलिए बना रहा हूँ कि इसलिए थोड़ा फास्ट बोल रहा हूँ, आप वीडियो को थोड़ा रिमाइंड करके, बैक करके, पॉज करके आप उसे वॉच कर लेना। बाकी यहाँ पे हमारा ऐड चल रहा है, ऐड को हम कट कर देंगे, क्लोज का बटन ऊपर ही होगा। तो देख सकते हैं सिंपली हमारा ये पैटर्न लग चुका है। अब आपको करना है सिंपली इसे रिबूट, अब हमें करना है इसे रीस्टार्ट। अब हम फ़ोन को कर देते हैं रीस्टार्ट फ्रेंड। तो ये मैं आपके सामने लाइव इसलिए कर रहा हूँ, ये सारी चीज़ें प्रोसेस मैं आपको सब कुछ प्रैक्टिकल करके दिखा रहा हूँ, जिससे कि आपको ये ना लगे कि ये फेक वीडियो है या फिर जो भी है। तो इसलिए मैं आपके सामने जेन्युइन, और ये देखिए डाटा केबल अभी भी लगा हुआ है, तो डाटा केबल मैं निकाल देता हूँ, नहीं तो आपको ये ना लगे कि ये अभी भी कंप्यूटर से ऐसा कुछ हो रहा है। विदाउट डाटा लॉस यहाँ पे हम काम कर रहे हैं। बस हमने इस टूल इस टूल का यूज़ इसलिए किया है, यूट्यूब खोलने के लिए इस टूल का यूज़ हमने किया हुआ है। तो इस टूल का आपको यूज़ करना है, क्योंकि जब हम गैलेक्सी स्टोर को खोलते हैं तो एक बार आपको अपडेट करना होगा, अपडेट करने के बाद और फिर इसको आपको वापस से फिर से आपको यूट्यूब मतलब क्रोम तक जाना है। तो इस फ्रेंड में देख सकते हैं, और जैसे ही हमारा रिस्टार्ट हो जाएगा और देखते हैं कि हमारा जो काम था, जो मेथड था, वो काम हुआ कि नहीं। तो ये आप कंफर्म हो सकते हैं। देखिए पैटर्न जैसा आइकन बन के आ रहा है, अगर ये आ रहा है तो मतलब आपका जॉब डन हो चुका है फ्रेंड। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसको लॉक को खोल दिया है। अब इसे करना है नेक्स्ट, अब यहाँ पे भी करना है एग्रीमेंट और यहाँ पे करना है नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे सारी चीज़ें मैं इसीलिए करके दिखा रहा हूँ। वाईफाई कनेक्ट है, यहाँ पे करना है हमें नेक्स्ट। अभी हमारा चेकिंग फॉर अपडेट्स का आ रहा है, ये वही फ़ोन है। आ, तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो हम मेरी अच्छी लगती हो, अगर आप नए हैं और आपको यहाँ पे हमारी काफ़ी वीडियो आप वॉच कर रहे हैं, तो ये वीडियो आपको अच्छी लग रही है और आप हमारे सब्सक्राइबर हैं या आप फर्स्ट यूज़र हैं, तो चलिए बात करते हुए यहाँ पे हम फटाक से जो हमने पैटर्न डाला था वो पैटर्न को हमने फॉलोअप कर देना है। यहाँ पे हमने पैटर्न को डाल दिया है। तो फ्रेंड्स आप जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, बट आपको वीडियो हमारे कंटेंट अच्छे लगते हैं, क्योंकि मैं हमेशा जो भी बाईपास कर रहा हूँ आपको बाईपास वॉइस के साथ दे रहा हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा ये जॉब डन हो चुका है फ्रेंड्स। आई होप ये हमारा 110% जॉब डन हो चुका है। हमें कर देना है स्किप और इसे कर देना है स्किप और ये जस्ट ए सेकेंड और आपका काम हो गया है। तो हमें इसे कर देना है, हमें कर देना है यहाँ पे ओके।
उसके बाद हमें कर देना है यहाँ पे फ्रेंड्स, जैसा कि आप सारी चीज़ें यहाँ पे देख सकते हैं। और जस्ट ए सेकेंड, बस थोड़ी ही देर में हमारा ये कंप्लीट प्रोसेस हो जाएगा। तो अब इसे हमें कर देना है स्किप, यहाँ पे भी कर देना है स्किप, और यहाँ पे कर देना है हमें फिनिश। फिनिश करने के बाद, क्योंकि मैं पूरा आप देखिए वीडियो को कि क्या ये काम करता है कि नहीं करता है, सारी चीज़ें फ्रेंड्स। तो अलाउ इसको हमें नहीं करना है, वैसे कर देना है डन। ये आपको Notification दे रहे हैं, कोई बात नहीं है, मिनी कर देते हैं अलाउ कर देते हैं ओके। एरर चेकिंग फॉर, यहाँ पे वाईफाई के लिए फिर से आ गया है। तो फाइनली वो वाईफाई मैंने बंद कर दिया था। अब यहाँ पे आपको कर लेना है इंग्लिश सेलेक्ट और कर देना है नेक्स्ट, इसको कर देना है लेटर। और ये हमारा देख सकते हैं फ्रेंड्स जॉब जॉब डन हो चुका है। और ये देख सकते हैं हमारे जॉब डन हो चुका है फ्रेंड्स। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, ये वही फ़ोन है जैसा कि आपने यहाँ पे लाइव देखा है और ये हमारा प्रॉपर तरीके से हो चुका है। अब आपने जो एक एपीके आपने डाउनलोड किया था, ये देखिए प्ले सर्विस हिडन को, इसको आपको अनइंस्टॉल करके कस्टमर को दे देना है। तो ये आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, कंटेंट आपको अच्छा लगा होगा। तो आप हमारे चैनल में नए हैं, ये टूल से हमने यूट्यूब खोला है और ये आपको मेथड, आप यूट्यूब सी मेथड में भी जाप करके आप गूगल तक क्रोम पहुंच करके आप ये मेथड यूज़ कर सकते हैं और आपका 110% जॉब डन हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे जॉब डन हो चुका है। तो अगर वीडियो आपको ये कंटेंट आपको अच्छा लगा हो तो इसे ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएँ, जिससे हमारे नए Notification आपको तुरंत मिले। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.